Hello students, my name is Garvit Khandelwal and I am working as a lecturer mechanical in Government Polytechnic College, Dausa. तो आज हम second year mechanical diploma students के लिए ME209 में workshop technology and metrology subject में नेक्स्ट वीडियो को डिस्कस करेंगे, जिसका टॉपिक है quick return mechanisms. Students, shaper machine में हम जो मशीनिंग जो ऑपरेशन होता है, जिसमें हम लोग जो मैकेनिज़्म यूज़ लेते हैं वो लेते हैं quick return mechanism. Quick return mechanism का मतलब है कि शेपर मशीन में जो पास होता है, एक पास जिसमें कि फॉरवर्ड स्ट्रोक और रिटर्न स्ट्रोक होता है, उसमें जो रिटर्न स्ट्रोक होता है वो बहुत क्विकली रिटर्न होता है, क्योंकि उस वाले स्ट्रोक में, रिटर्न स्ट्रोक में कोई भी मेटल का रिमूवल नहीं होता है। जो मेटल रिमूवल होता है वो फॉरवर्ड स्ट्रोक में ही होता है, इसीलिए फॉरवर्ड स्ट्रोक को कटिंग स्ट्रोक बोलते हैं और रिटर्न स्ट्रोक को आइडल स्ट्रोक बोलते हैं, मतलब वो स्ट्रोक में कोई मेटल का रिमूवल नहीं होता है। तो आइए चलिए हम देखते हैं कि ये कैसे वर्क करता है, इसकी क्या मैकेनिज़्म होती है। तो जो क्विक रिटर्न मैकेनिज़्म है उसमें एक जो मैकेनिज़्म है वो है crank and slotted mechanism, crank and slotted link mechanism. जैसा कि आपको नाम से पता चल रहा है कि क्रैंक और स्लॉट के माध्यम से हम यहाँ पे क्विक रिटर्न मैकेनिज़्म को ऑब्टेन करते हैं। तो इसमें हम लोग जो देखते हैं वो आप देखेंगे कि रैम का जो रेसिप्रोकेशन है, रैम कैसे क्विकली रिटर्न कर रही है, उसको हम कैसे ऑब्टेन करते हैं। तो सबसे पहले इस मैकेनिज़्म में हम देखते हैं कि एक जो गियर है वो है ड्राइविंग गियर, जिसे कि हम इलेक्ट्रिकली पावर देते हैं। ये जो ड्राइविंग पिनियन है इसको हम इलेक्ट्रिसिटी से कनेक्ट करते हैं और जब भी सप्लाई देते हैं तो ड्राइविंग गियर सबसे पहले घूमता है और ड्राइविंग गियर के साथ में जो अटैच होता है वो होता है बुल गियर, जिसका साइज़ काफ़ी बड़ा होता है ड्राइविंग गियर से, जो कि होता है बुल गियर। सबसे पहले हम इलेक्ट्रिसिटी देंगे ड्राइविंग पिनियन को और पिनियन से आपका गियर अटैच है जिसे कि नाम दिया गया है बुल गियर, जिसका साइज़ पिनियन की साइज़ से काफ़ी बड़ा होता है। अब इस बुल गियर के अंदर आप देखेंगे कि जो इसके जो फेस है बुल गियर का, उस पर एक स्लाइड बना होता है। ये आप देखेंगे ये एक स्लाइड है जो कि along the face of the bull gear होता है। अब इस बुल गियर की स्लाइड में होता है बुल गियर स्लाइडिंग ब्लॉक, जो कि बुल गियर स्लाइड के अंदर स्लाइड कर सकता है अलोंग the radius. जो बुल गियर साइड ब्लॉक होता है इसके अंदर एक होती है क्रैंक पिन, जो कि ये पूरा क्रैंक होता है जिसके अंदर होती है क्रैंक पिन।
जिस पे कि ये अटैच होता है। साथ ही साथ यहाँ पे होता है एक रॉकर आर्म स्लाइडिंग ब्लॉक। आप ये देखेंगे ये जो रॉकर आर्म स्लाइडिंग ब्लॉक है जहाँ मेरा कर्सर मूव कर रहा है, जो कि Crank पिनियन सर्कल के अलोंग घूमता है। Crank पिनियन सर्कल मतलब ये जब हम बुल गियर को रोटेट करेंगे और ये जो Crank पिन जो सर्कल बनाएगा उसी के अराउंड रॉकर आर्म का मूवमेंट होगा। तो जो रॉकर आर्म है इसमें आप देखेंगे ये एक पॉइंट से नीचे पाइवटेड होता है, मतलब यहाँ से ये इसको हम पिन के द्वारा इसको कस के रखते हैं और ऊपर की तरफ भी इसको फ्रीली रैम से अटैच कर देते हैं। ये रैम है ऊपर जिसको कि हमने एक पार्ट इसका पाइवट कर रखा है और दूसरा इसको फ्रीली अटैच कर रखा है। जो भी रॉकर आर्म का मूवमेंट होगा वो हम रैम पे मूवमेंट ऑब्टेन करेंगे। आप देख सकते हैं रैम है, इसमें ये जो इसका रैम का फ्रंट फेस है, आगे वाला हिस्सा है और ये पीछे वाला हिस्सा है। रैम के अंदर आप देखेंगे स्क्रू है जिसमें अलग-अलग थ्रेड बने हुए हैं। ऊपर एक क्लैंपिंग हैंडल है जिसकी सहायता से हम इसको कसते हैं। साथ ही साथ एक स्ट्रोक एडजस्टमेंट हैंड व्हील है। स्ट्रोक एडजस्टमेंट हैंड व्हील ये क्या करता है, जब भी आपको स्ट्रोक लेंथ को कम या ज़्यादा करना है तो हम इस व्हील का यूज़ लेते हैं। तो इस टाइप से ये जो है Crank and Slotted Link Mechanism में जो भी ये डायग्राम है इसके मैंने आपको सारे पार्ट्स बता दिए। अब ये वर्क कैसे करेगा, तो जब भी हम बुल गियर को घुमाएंगे, तो बुल गियर को घुमाएंगे तो जो रॉकर आर्म है इसका जो ये ये है, ये जो है ये Crank पिन सर्कल के अंदर घूमेगा और जो उसका मूवमेंट होगा वो होगा ऑसिलेशन मूवमेंट। मतलब ये एक बार इधर जाएगा और एक बार इधर जाएगा। तो जब इधर जाएगा तो Crank पिन ऊपर आ जाएगी और जब इधर जाएगा तो Crank पिन नीचे आ जाएगी। ऐसे ये सब ये मूव करता है। आपको और बताता हूँ, इस टाइप से इसका मूवमेंट होता है। ये जो है ये मूवमेंट होता है, ये पाइवटेड है, एक बार Crank पिन यहाँ है, एक बार Crank पिन यहाँ है, इस टाइप से इसका मूवमेंट होता है। तो जब भी सी वन से लेके सी टू तक, मतलब जब ये Crank पिन इस तरफ होगी और इससे लेके इस तरफ तक आएगी, जब भी हम इसको क्लॉकवाइज डायरेक्शन में घुमाएंगे तो मतलब रैम जो है ये आगे की तरफ जाएगी, मतलब फॉरवर्ड स्ट्रोक होगा। फॉरवर्ड स्ट्रोक में हमारी कटिंग होगी। और जब जो सी टू से लेके सी वन तक, सी टू से लेके सी वन तक जाएगी तो हमारा रिटर्न स्ट्रोक होगा, मतलब उस टाइम पे हमारा जो है कटिंग नहीं हो रही होगी। यहाँ लिखा भी है the forward cutting stroke takes place when the crank pin rotates through the angle C one K C two. मतलब कब होता है, जब Crank पिन रोटेट करता है सी वन के सी टू एंगल पे, और रिटर्न स्ट्रोक होता है C two L C one item पे।
तो अब आप जब भी कटिंग स्ट्रोक हो रहा है तो हमारा जो एंगल आ रहा है वो आ रहा है सी वन के सी टू, रिटर्न स्ट्रोक पे हमारा एंगल आ रहा है C two L C one. तो कटिंग टाइम और रिटर्न टाइम का रेशो क्या होगा, उनके बीच की हम लोग दूरी से उसको निकाल सकते हैं, उसके बीच के एंगल से। तो इसमें कितना एंगल आ रहा है, तो एंगल आएगा सी वन के C two divided by angle of C two L C one. अब यहाँ आपको डायग्राम से क्लियरली मेंशन हो सकता है कि सी वन के सी टू काफ़ी ज़्यादा है C two L C one से, जो कि लगभग होता है या तो दुगुना या फिर डेढ़ गुना। इसका क्या मतलब है कि आपका जो कटिंग टाइम है और जो रिटर्न टाइम है वो उसका जो रेशो है वो है टू रेस टू वन या थ्री रेस टू टू। इसका मतलब है यदि कटिंग टाइम में आपको किसी भी फॉरवर्ड स्ट्रोक में चार सेकंड लग रहे हैं तो रिटर्न स्ट्रोक में कितने लगेंगे, तीन ही सेकंड लगेंगे, यदि हमारा quick return ratio two raise to one है। ये जो अनुपात है, ये जो रेशो है, इसको हम बोलते हैं क्विक रिटर्न रेशो। ये जब भी आप हायर स्टडीज़ में जब भी आप क्वेश्चन सॉल्व करेंगे तो आपको एक टर्म देती है क्विक रिटर्न रेशो, वो होता है ratio of cutting time divided by return time. इस तरीके से ये जो है ये रैम की ये जो क्विक रिटर्न मैकेनिज्म है जिसमें कि हम लोग Crank and Slotted lever mechanism देखे हैं, ये वर्क करती है। इसका मेन जो हमारा एम होता है वो है reciprocation of ram quickly, means जो हमारा रिटर्न स्ट्रोक होता है वो हमारा क्विकली आ जाए, क्विकली रिटर्न हो जाए रैम। तो उसके लिए हम ये मैकेनिज्म बनाते हैं जिसमें कि हम Crank and Slotted Blocks जो है उसका यूज़ लेते हैं और हम लोग स्लाइडिंग ब्लॉक्स यूज़ लेते हैं और क्रैंक पिन को जो है रॉकर आर्म में अप एंड डाउन कराते हैं, जिससे कि हमारा जो फॉरवर्ड स्ट्रोक है और रिटर्न स्ट्रोक की में जो रैम की वेलोसिटी है उसमें काफ़ी चेंज आ जाता है और हमें टाइम की काफ़ी सेविंग हो जाती है और हमारा प्रोडक्शन जो है वो काफ़ी ज़्यादा निकल के आता है। तो I hope आपको क्लियर हो गया होगा। फिर भी कोई प्रॉब्लम आए तो क्लासेस में हम लोग डिस्कस कर सकते हैं। Thank you.